हेलो गाइस, तो इस पार्ट में यान ने किसी जाओ नाम के बंदे को बुलाया था। थोड़ी देर बाद वो आ भी जाता है और उसे पूछता है कि बताओ क्या काम है। तो बाई को दिखाकर बताती है कि वो सू फैमिली के हायर है। तुम हमेशा से किसी वेल्दी वुमेन के साथ प्ले करना चाहते थे ना, कहकर उसे एक टाइप का मेडिसिन देती है। तो वो मान जाता है और वो जाकर ड्रिंक में वो मेडिसिन मिला देता है। और भाई पास में ही खड़ी होकर टचअप कर रही थी, तभी वो मिरर में सब कुछ देख लेती है और उसे पता चल जाता है। और फिर जाओ उसे अच्छे से बात करता है कि हमारी जाओ फैमिली और तुम्हारी सू फैमिली बिजनेस पार्टनर्स हैं। और वो ऐसे ही बातें करे जा रहा था, तभी भाई चुपके से उस ड्रिंक को चेंज कर देती है और फिर जाओ उसे ड्रिंक करने के लिए देता है। तो दोनों ही ड्रिंक करते हैं, पर मेडिसिन वाला वाइन जाओ ने पिया था, इसलिए थोड़ी देर बाद उसे उसका नशा होने लगता है। तो भाई उसकी केयर करने की नाटक करती है कि क्या हुआ, तुम्हें अच्छा फील नहीं हो रहा है क्या, चलो मैं तुम्हें रूम तक छोड़कर आती हूँ, कहकर उसे लेकर चली जाती है। ये देखकर यान खुश हो रही थी कि उसका प्लान कामयाब हो गया। और फिर थोड़ी देर बाद मिंगरोंग सभी को पार्टी में आने के लिए थैंक यू कहती है और वो बाई को बुलाती है ताकि वो भी कुछ कह सके, पर वो वहाँ पर नहीं होती। अभी यान कहती है कि मैंने सिस्टर को किसी मैन के साथ रूम में जाते हुए देखा। ये सुनते ही वो घबरा जाती है और उसे ढूंढने के लिए जाती है। वो लोग जैसे ही उस रूम के बाहर पहुंचते हैं, वहाँ से आ रहे अजीब अजीब आवाज को सुनकर वो और भी घबरा जाती है और वो जल्दी से उस रूम का कार्ड मंगवाती है, पर डोर अनलॉक नहीं होता और यान भी बाई के बारे में भड़काने में लगी हुई थी। तो मिंगरोंग खुद ही दरवाजा तोड़कर अंदर चली जाती है और अंदर तो बस चाओ था, बाई नहीं थी। ये देखकर यान शॉक्ड हो जाती है कि अगर बाई यहाँ नहीं है तो कहाँ गई। इतने में बाई गो के साथ बाहर से आती है और पूछती है क्या तुम मुझे ढूंढ रही हो। उसे देखकर यान शॉक्ड हो जाती है कि तुम यहाँ कैसे। तो वो बताती है कि उसने कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर लिया था, इसलिए वो थोड़ी देर के लिए फ्रेश एयर लेने के लिए बाहर गई थी। और फिर मिंगरोंग से पूछती है कि तुम सडनली पार्टी से चली क्यों गई थी। अभी मिंगरोंग रिलैक्स होती है और सभी से कहती है कि हमें गलत इन्फॉर्मेशन मिला था, तो हमें पार्टी में वापस जाना चाहिए। इतने में सब नशे में यान को कहने लगता है कि तुम मत जाओ, और उसकी बातों से मिंगरोंग को समझ आ जाता है कि यान ने बाई को ड्रग देने की कोशिश की थी और उस पर गुस्सा करती है। तो गु बाई से पूछता है क्या उसने तुम्हें ड्रग दिया है। तो बताती है कि उसने ट्राई तो किया था पर मैंने सब हैंडल कर लिया, और बताती है कि उसने किस तरह से ड्रिंक को चेंज कर दिया था और ड्रंक जाओ को कमरे में लाकर छोड़ दिया। उसके बाद उसने गो को फोन करके बुला लिया था। यह सब सुनने के बाद यान कहने लगती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मैं अपनी ही सिस्टर के साथ ऐसा कैसे कर सकती हूँ। जाओ तो नशे की हालत में उसकी सारी पोल खोल रहा था कि आप रिटर्न क्यों कर रही हो, तुम ही तो ये चाहती थी। ये जानने के बाद तो मिंगरंग उस पर बहुत गुस्सा कर रही थी और उसे वहाँ से निकाल रही थी। इतने में ग्रैंडपा वहाँ आते हैं और वो यान की साइड लेते हुए कहते हैं कि किसकी हिम्मत हुई उसे बाहर निकालने की, अगर तुम्हें उसे बाहर निकालना है तो पहले मुझे बाहर निकालना होगा। ये मत भूलो कि मैंने यान को अपनी ग्रैंड डॉटर अडॉप्ट किया है, वो ओल्ड एज में मेरी केयर करेगी, तुम उसे कैसे बाहर निकाल सकती हो। तो वो हंसते हुए कहती है कि आपको क्या लगता है कि आपके ओल्ड एज में ये आपकी केयर करेगी, ये बस सू फैमिली का पैसा देकर आपके पास आई है और कुछ नहीं। और वो फिर भी कह रहे थे कि तुम इसे बाहर नहीं निकाल सकती। मिंगरोंग कहती है तो ठीक है, अगर ये नहीं जाएगी तो मैं बाइक को लेकर चली जाऊंगी। वो कहते हैं अगर तुम्हें जाना है तो जाओ, पर सू कॉर्पोरेशन के सारे शेयर्स हैंड ओवर करके जाओ, मैं ये सब यान को देना चाहता हूँ। ये सुनकर यान एक्टिंग करने लगती है कि मैं ये सब कुछ कैसे ले सकती हूँ। और फिर जैसे ही ग्रैंडपा दोबारा कहते हैं तो वो जल्दी से मान जाती है। मिंगरोंग कहती है अगर आप यही चाहते हैं कि मैं सारे शेयर्स हैंड ओवर कर दूं तो ठीक है, अभी मेरे पास 98% शेयर्स हैं, तो मार्केट प्राइस के हिसाब से और आपको डिस्काउंट देकर भी 100 बिलियन होता है, तो इतना दे दीजिए। वो कहते हैं कि तुम मुझे अपनी फादर मानती भी हो या नहीं। मिंगरोंग कहती है पहले आपने मुझे डॉटर की तरह ट्रीट नहीं किया और बाई को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तो आप मुझे ब्लेम कैसे कर सकते हैं, कहकर वो बाई को लेकर वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में वो बाई को समझा रही थी कि तुम ग्रैंडपा की बात को दिल पर मत लेना, पर मैं जो कुछ भी कह रही थी वो सब सीरियस था।
मैं सच में चाहती हूँ कि तुम सू कॉर्पोरेशन को टेक ओवर कर लो। तो मना करते हुए कहता है कि अभी मेरा ऐसा कुछ प्लान नहीं है। इतने में गु कहता है, तुम हमेशा से आर्ट इंडस्ट्री में काम करना चाहती थी ना? तो मैंने सुना कि सू कॉर्पोरेशन में आर्ट रिलेटेड वर्क होते हैं तो तुम्हारे लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा। ये सुनकर भाई मान जाती है, पर वो ये कंडीशन रखती है कि पहले वो इंटर्न के तौर पर जाएगी। तो मिंगरोंग उसके बाद मान जाती है और कहती है कि मैं सारा अरेंजमेंट कर दूंगी। दूसरी साइड जिंगसन ग्रैंडमा को कह रहा था क्या उन दोनों को ऐसे फोर्स करना सही रहेगा? तो वो कहती है, मैं तुम्हारे ब्रदर के अच्छे के लिए तो ये सब कुछ कर रही हूँ। और मन में सोचती है कि सू ग्रुप के हेल्प से हमारा गु ग्रुप बहुत आगे जाएगा। इतने में गु और बाई भी वहाँ जाते हैं तो ग्रैंडमा बाई से बहुत अच्छे से बात करने लगती है और कहती है, तुम बहुत टायर्ड हो गई होगी, मैं तुम्हारे लिए टी बना दूंगी। तभी गु कहता है, आपकी तो तबीयत खराब थी और अब आप में इतनी एनर्जी कहाँ से आ गई जो आप बाई के लिए टी बनाएंगी? वो कहती है कि डॉक्टर ने कहा है कि इतना कुछ सीरियस नहीं था और उसने मुझे डिस्चार्ज भी दे दिया। पर बाई समझ जाती है कि सू फैमिली के टाइटल की वजह से ग्रैंडमा चेंज हो गई है और उसके साथ ऐसा ट्रीट कर रही है। और फिर सब लोग घर के अंदर जाते हैं तो ग्रैंडमा बाई को टी बना कर देती है। तो वो टेस्ट करने के बाद बताती है कि अच्छा है और कहती है कि फ्यूचर में इतने छोटे छोटे काम को सर्वेंट को करने दीजिएगा क्योंकि मैं ये डिजर्व नहीं करती। तो वो थोड़ा सा गुस्सा करते हुए वहाँ से चली जाती है। और फिर गु से कंफर्ट कर रहा था तो वो कहती है, मुझे पता है कि ग्रैंडमा सू फैमिली का यूज करके आगे बढ़ना चाहती है, कोई बात नहीं मैं संभाल लूंगी। तो वो मान जाता है। नेक्स्ट डे भाई सू कॉर्पोरेशन में जाती है और अपने आप को इंट्रोड्यूस कराती है कि मैं न्यू इंटर्न हूँ, पर उस पर कोई भी ध्यान नहीं देता। और फिर दो एम्प्लॉयज उसे बुली करने लगते हैं और कहते हैं कि तुम जैसी इलिजिमेट चाइल्ड हमारी यंग लेडी की प्लेस कभी नहीं ले सकती। पहले तो भाई को समझ नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं और कौन सी यंग लेडी की बात कर रहे हैं, पर उनकी बातों से उसे पता चल जाता है कि वो यान के बारे में बात कर रहे हैं। और वो कहने लगती है, तुम जिसके लिए ये सब कुछ कर रहे हो वो सू फैमिली की बायोलॉजिकल डॉटर नहीं है। इतने में यान वहाँ जाती है और पूछती है कि तुम सब किस बारे में आर्ग्यू कर रहे हो। और फिर बाई की इंसल्ट करने लगती है कि तुम कितनी चीफ हो और तुम्हारे यहाँ से बदबू भी आ रहा है। और एम्प्लॉइज भी उसका सपोर्ट कर रहे थे। तभी बाई कहती है कि तुम बस एक एडॉप्टेड डॉटर हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दूसरों को चीफ कहने की, मुझे तो लगता है कि तुम्हारे यहाँ से बदबू आ रहा है। ये सुनकर वो गुस्सा कर रही थी, फिर खुद को कंट्रोल करके कहती है, ग्रैंडपा ने पहले ही कहा है कि वो सू ग्रुप मुझे देंगे। बाई कहती है, पर लॉ के हिसाब से एडॉप्टेड चिल्ड्रंस का इनहेरिटेंस में कोई राइट नहीं होता। ये सुनकर वो कुछ नहीं कह पाती और वहाँ से चली जाती है। और फिर तभी वहाँ पर मैनेजर फू वहाँ आता है और वो बाई को देखकर कहता है कि तुम कौन हो, यहाँ पर सब लोग अपने काम में बिजी हैं, तो तुम क्यों कुछ नहीं कर रही।